दोस्तों, आज के इस Video में हम बात करेंगे कि हम घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा पोस्ट ऑफिस में RD अकाउंट किस तरह से जो है ओपन कर सकते हैं, यानी कि पोस्ट ऑफिस की RD में हम कैसे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए Video को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए। Video में बताए हुए स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप भी जो है ईजिली घर बैठे हुए अपने मोबाइल के द्वारा पोस्ट ऑफिस की RD अकाउंट ओपन करके और उसमें ज़रूर इन्वेस्ट करें। तो पोस्ट ऑफिस में RD अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास जो है पोस्ट ऑफिस में सेविंग अकाउंट पहले से होना चाहिए और पोस्ट ऑफिस की जो है नेट बैंकिंग उसकी सेविंग अकाउंट की होनी चाहिए, तभी आप जो है RD अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो इसके लिए आप चाहे फ़ोन हो आपके पास, चाहे लैपटॉप हो, जो भी यूज कर रहे हो उसके सर्च बॉक्स को सबसे पहले आपको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर देना है पोस्ट ऑफिस। जैसे ही आप ये टाइप करके इसको सर्च करोगे, इस तरह से जो है पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। और इसमें आप देख सकते हो एक ऑप्शन है government of India department of post का जो ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है पोस्ट ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट मेरे सामने खुल के शो हो जाएगी। पेज को आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। नीचे देख सकते हो मेन्यू दिया हुआ, मेन्यू में आपको बैंकिंग एंड रेमिटेंस का जो ऑप्शन दिया हुआ है, आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही फिर सारे कई ऑप्शन खुल जाएंगे। इसमें जो सबसे पहले दिया हुआ है नेट बैंकिंग का ऑप्शन, नेट बैंकिंग के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं नेट बैंकिंग के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है मेरे को ये दूसरी वेबसाइट मेरे सामने खुल के शो हो जाएगी। और जो आप देख सकते हो पोस्ट ऑफिस की नेट बैंकिंग की वेबसाइट मेरे सामने खुल के शो हो गई है। इसमें आपको यूजर आईडी आपको डालनी है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि यूजर आईडी की जगह आपकी जो सेविंग बैंक का आपका अकाउंट है उसकी जो CIF ID है वही आपकी यूजर आईडी होती है। तो आपको वहाँ से वो यूजर आईडी डालनी है। नीचे जो कैप्चा दिया हुआ कैप्चा डाल के इसमें लॉगिन हो जाना है। परंतु आप ये प्रोसेस तभी कर पाओगे जब आपने पोस्ट ऑफिस में जो है नेट बैंकिंग को एक्टिवेट करवा रखा है या कर रखा है। तो जैसे ही आप इसमें लॉगिन करोगे, लॉगिन करते ही फिर आपके सामने एक पेज आ जाएगा। पेज में आपको जो इसका जो पासवर्ड आपने सेट कर रखा होगा नेट बैंकिंग के समय, वही पासवर्ड इसमें लॉगिन पासवर्ड में वो पासवर्ड डाल देना है। और जो ऊपर जो चेक बॉक्स दिया हुआ है कन्फर्म का, उस चेक बॉक्स के ऊपर आपको टिक करके और इसमें आपको लॉगिन कर देना है। तो मैं ये पूरा कार्रवाई करने के बाद इसमें लॉगिन करता हूँ। जैसे ही मैं इसमें लॉगिन करता हूँ, लॉगिन करते ही जो है डैशबोर्ड आपके सामने खुल के इस तरह से शो हो जाएगा। तो ये डैशबोर्ड है आपका। इसमें आपको अगर और भी कोई चीज़ चेक करना है वो भी आप चेक कर सकते हो। परंतु अभी हमारे को जो है RD अकाउंट ओपन करने के लिए जो जनरल सर्विस का ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं जनरल सर्विस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, फिर मेरे सामने कई सारे ऑप्शन खुलेंगे। तो इसमें एक सर्विस रिक्वेस्ट का जहां मैंने एरो मार्क किया है, तो ये सर्विस रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, आप देख सकते हो सर्विस रिक्वेस्ट ऑप्शन यहाँ पर आपको जो है सेलेक्ट करके और इसको ओके कर देना है। तो सेलेक्ट वाला जो ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। न्यू रिक्वेस्ट का जो इसमें ऑप्शन है, न्यू रिक्वेस्ट को आपको जो है इसमें टिक करके और इसको ओके कर देना है। तो जैसे ही मैंने न्यू रिक्वेस्ट करके इसको ओपन किया, ओपन करते ही जो है कई सारे ऑप्शन मेरे सामने खुल के शो हो जाएंगे। तो अभी आपको पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। इसमें आप देख सकते हो यहाँ से आप बहुत कुछ कर सकते हो।
किसी अपने पोस्ट ऑफिस के अकाउंट को आप बंद भी कर सकते हो और भी कई न्यू अकाउंट जो है आप जनरेट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर पूरी लिस्ट दी हुई है, आपको जो भी और भी प्रोसेस करना है तो यहाँ से आप कर सकते हो कि यहाँ पर देख सकते हो आप जो है KVP account कर सकते हो, NSC account, PPPF account, RD account, ये जो है आप चालू भी कर सकते हो, बंद भी कर सकते हो। तो अभी हमारे को जो है RD account इसमें जो है जनरेट करना है, खोलना है। तो आप देख सकते हो नीचे से 3 नंबर पर जो है यानी RD account open, तो ये आपको इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करते ही छोटा सा एक फॉर्म आ गया है, फॉर्म को आपको फिलअप कर देना है। तो टाइप ऑफ डिपॉजिट में आप देख सकते हो रिकरिंग डिपॉजिट आ गया। इसके बाद में इंस्टॉलमेंट अमाउंट यानी आप इसमें कितने रुपए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, मंथली आपके अकाउंट से, सेविंग अकाउंट से ये डेबिट होते रहेंगे। तो मैंने इसमें 100 रुपये, आप 100 से ज़्यादा भी कर सकते हो जितना आपके अमाउंट है। और ये इसका टाइम पीरियड है जो ये 5 साल के लिए है, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते, ये ऑटोमेटिक सेट रहता है। इसके बाद में जो है अकाउंट ओपनिंग डेट, जिस तारीख को आप कर रहे हो वो ऑटोमेटिक शो हो जाएगी। इसमें डेबिट अकाउंट यानी आपका जो पोस्ट ऑफिस का जो अकाउंट है, सेविंग अकाउंट, वो आपको शो कर देगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके पास ज़्यादा है तो उसमें से कोई भी अकाउंट आप सेलेक्ट करके पैसे जो है कटवा सकते हो, उससे पैसे डेबिट करवा सकते हो। इसके बाद में नीचे जो है ट्रांजैक्शन रिमार्क, ट्रांजैक्शन रिमार्क में आप कुछ भी डाल सकते हो। मैंने सिर्फ लिखा है ऑनलाइन RD और इसको जो है सबमिट ऑनलाइन का जो ऑप्शन दिया हुआ है सबमिट ऑनलाइन कर देना है। जैसे आप सबमिट ऑनलाइन करोगे आपने जो पीछे जो डिटेल फिलअप की है वही आपको शो करेगी। शो करने के बाद में आप देख सकते हो यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन पासवर्ड का जो है ऑप्शन मिलेगा। ट्रांजैक्शन पासवर्ड जो आपने नेट बैंकिंग एक्टिवेट की थी तो वहाँ लॉगिन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पासवर्ड दो पासवर्ड बनते हैं, तो ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाल के और इसमें जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है आपको इसको जो है सबमिट कर देना है और इस तरह से आपके पास एक मैसेज जो है शो हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही मैंने उसको सबमिट किया, सबमिट करते ही आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपका RD account number आ गया, आपकी जो है डिपॉजिट अमाउंट आ गया, इसके बाद में ड्यूरेशन आ गया, कब आपकी RD open हो रही है, कब क्लोज हो रही है, और आपकी जब RD mature होगी तो मैच्योर में आपको जो है कितना अमाउंट मिलेगा, तो पूरा का पूरा दोस्तों इस तरह से शो कर देगा। तो दोस्तों इस तरह से आप आसानी से जो है RD account open कर सकते हो। किसी भी प्रकार की कोई भी क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, मैं जितनी हो सके पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद, thank you.